एपिसोड नंबर थर्टी वन की स्टार्टिंग होती है और हमें कुछ देर बाद का समय दिखाया जाता है, जहां वानबई ड्रेस चेंज करके आ जाती है और चांगवन उसे देखकर मन में कहता है, ये ड्रेस बुरी नहीं है। और फिर सीन शिफ्ट होता और हमें डिनर पार्टी दिखाई जाती है, जहां वानबई और चांगवन एक साथ एंटर हो रहे होते हैं और वहीं वानबई मन में कह रही होती है, अरे यहाँ पर तो बहुत सारे लोग हैं और यहाँ पे हर चीज बहुत ही अट्रैक्टिव लग रही है। और फिर फेंग चांगवन के पास आकर कहता है, सीईओ इन्वेस्टर आपका इंतजार कर रहे हैं। और फिर चांगवन वानबई से कहता है, वानबई तुम बुक के टेबल पर जाकर मेरा इंतजार करो, मैं थोड़ी देर में आता हूँ। और फिर हमें कुछ देर बाद का समय दिखाया जाता है जहाँ वानबई के हाथ में एक पेस्ट्री की प्लेट होती है और वो चांगवन को देखते हुए मन में कह रही होती है, चांगवन जब भी मेरे साथ नहीं होता है तब मैं बहुत ही ज्यादा अनकंफर्टेबल महसूस करती हूँ। और तभी वानबई के पास एक व्यक्ति आकर कहता है, वानबई तुम यहाँ पर क्या कर रही हो? और फिर वानबई उसकी आवाज सुन पीछे मुड़ती है और उस व्यक्ति को देखकर उसके हाथ की वो प्लेट नीचे गिर जाती है और मन में कहती है, वो यहाँ पर क्या कर रहा है? और फिर वो व्यक्ति कहता है, क्या बात है, क्या तुम मुझे नहीं जानती? तब वानबई कहती है, नहीं नहीं यांगफेंग ऐसी बात नहीं है। और तभी वहाँ एक व्यक्ति आकर वानबई की तरफ हाथ बढ़ाते हुए कहता है, मिस क्या आप मेरे साथ डांस करना चाहेंगी? और तभी यांगफेंग वानबई को अपने पास खींचते हुए कहता है, सॉरी मिस्टर, वो मेरी पार्टनर है। वानबई कहती है, यांगफेंग। और फिर यांगफेंग और वानबई एक साथ डांस करने लगते हैं और यांगफेंग वानबई से कहता है, वानबई मुझे तो बिल्कुल भी उम्मीद ही नहीं थी कि तुम अमेरिका आओगी। तब वानबई कहती है, हम्म। और फिर वो पास्ट की बातें याद करते हुए मन में कहती है, और मुझे यहाँ यांगफेंग की मिलने की बिल्कुल उम्मीद नहीं थी और कुछ भी चेंज नहीं हुआ है। और फिर उन दोनों का डांस करना खत्म हो जाता है और यांगफेंग वानबई के सर पर हाथ घुमाते हुए कहता है, वानबई तुम इतना अजीब व्यवहार क्यों कर रही हो? तब वानबई कहती है, नहीं ऐसी कोई बात नहीं है। और फिर वो मन में कहने लगती है, बस पहले से बहुत सी चीजें बदल चुकी है। और फिर यांगफेंग उससे कहता है, वानबई तुम यहाँ पर क्या कर रही हो? उसकी बातें सुन वानबई मन में कहती है, अगर उसे और मेरे चांगवान के बारे में पता चला तो। और तभी वहाँ चांगवान आ जाता है और वानबई का हाथ पकड़ लेता है और वानबई उसे देखकर कहती है, चांगवान। और फिर यांगफेंग चांगवान की तरफ हाथ बढ़ाते हुए कहता है, हेलो प्रेसिडेंट चांगवान। और फिर चांगवान उससे हाथ मिलाते हुए कहता है, मिस्टर यांगफेंग। और फिर वो एक दूसरे को तेज नजर से देखने लगते हैं और वहीं वानबई घबराते हुए मन में कहती है, अरे नहीं, चांगवान ने उसे देख लिया। और वहीं चांगवान यांगफेंग से कह रहा होता है, मिस्टर यांगफेंग क्या आप मेरे पार्टनर को जानते हो? तब यांगफेंग कहता है, हाँ वानबई और मैं पुराने दोस्त हैं। उसकी बात सुन चांगवान वानबई की तरफ देखते हुए कहता है, अच्छा पुराने दोस्त हो। और वहीं वानबई उसे अपनी तरफ देखता देख मन में कहने लगती है, अरे नहीं सब कुछ खत्म हो गया, चांगवान बहुत ही गुस्से में लग रहा है। और फिर यांगफेंग कहता है, प्रेसिडेंट चांगवान आपके और वानबई के बीच में क्या रिश्ता है? और फिर चांगवान कहता है वो, और तभी वानबई उसका कोट खींचते हुए कहती है चांगवान। और फिर चांगवान उसे देखने लगता है और वानबई मन में कहती है नहीं।
और तभी वहाँ एक व्यक्ति आते हुए कहता है, मिस्टर यांग फेंग कुछ हुआ है। और फिर वो आकर यांग फेंग के कानों में कुछ कहता है और फिर यांग फेंग चांगवान से कहता है, मुझे माफ़ करना, मुझे अभी जाना होगा। तब वान में उससे कहती है हाँ ठीक है, तुम पहले अपना काम निपटा लो। और फिर यांग फेंग वहाँ से जाते हुए कहता है, वान भाई बाद में मिलते हैं। और फिर वान भाई चैन की सांस लेते हुए मन में कहती है अच्छा हुआ कि यांग फेंग को मेरे और चांगवान के रिश्ते के बारे में नहीं पता चला। और इसी के साथ एपिसोड नंबर थर्टी वन यहाँ एंड होता है। और गाइस अभी तक सेवेंटी फाइव परसेंट लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो और मिलते हैं आपको जल्दी नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक ले सायोनारा।